हेलो फ्रेंड, आज बनाएँगे बहुत ही क्रिस्पी एंड चटपटा कुरकुरा नाश्ता, जो कि दो चम्मच तेल से ये बनकर रेडी हो जाता है और ब्रेड से बनेगा तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होने वाला है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं नाश्ते को। अगर recipe पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। इधर हमने पाँच ब्रेड लिए वाइट वाले, आप चाहो तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हो। अगर आपके पास फ्रेश ब्रेड नहीं है तो एक दिन का रखा हुआ है तो वो भी यूज कर सकते हो। उसके बाद लेंगे मिक्सर जार और मिक्सर जार में ब्रेड को हमें तोड़ तोड़ के इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में सारे ब्रेड को इस तरीके से मिक्सर जार में डाल देना है। उसके बाद लेंगे एक कटोरी भरकर सूजी और सूजी को इसमें डाल देंगे। और अगर आपके पास बारीक सूजी है, मोटी सूजी तो कोई सी भी यूज कर सकते हो क्योंकि पीसने से बारीक ही हो जाएगी। उसके बाद ढक्कन लगा के इसे पीस लेना है। इधर हमने सूजी और ब्रेड को पीस लिया है। ब्रेड क्रम्स बनकर रेडी हो चुका है, आप देख सकते हो। इसको रख देंगे साइड में, तब तक आगे की तैयारियाँ करते हैं। उसके बाद पैन ले लेंगे, दो चम्मच भरकर इसमें ऑयल डाल देंगे और ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेना है। एक चौथाई चम्मच इसमें साबुत जीरा डालेंगे, जीरा को अच्छे से चटकने देना है। दो से तीन ग्रीन चिली डालेंगे बारीक कटी हुई इसमें। उसके बाद थोड़ी सी अदरक डालेंगे ग्रेट की हुई एक इंच, इसमें अदरक से ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है नाश्ते में। उसके बाद डालेंगे एक चौथाई चम्मच इसमें रेड चिली फ्लेक्स। सारी चीज़ों को, अदरक को, ग्रीन चिली को अच्छे से पका लेना है चलाते हुए। अदरक अच्छे से पक चुकी है। उसके बाद हमने एक आलू लिया था मीडियम साइज़ का, इसको ग्रेट कर लिया था, धुल के अच्छे से ग्रेट करके पानी से निचोड़ लेना है। उसके बाद इसमें कढ़ाई में डाल देंगे पैन में और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हमें अब गैस को मीडियम फ्लेम पे रखना है और पका लेना है। हल्का सा ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है आलू को। उसके बाद एक कटोरी भरकर इसमें पानी डाल देंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, बस एक कटोरी डालना है। उसके बाद डाल लेना है फ्रेश हरा धनिया बारीक कटा हुआ। उसके बाद टेस्ट अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे। उसके बाद रेड इसमें डालेंगे काली मिर्च, ब्लैक पेपर एक चौथाई चम्मच इसमें, और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके पका लेना है। एक बॉयल आने तक पानी में इसको पका लेना है। एक बॉयल आ चुका है। उसके बाद जो हमने ब्रेड और पीस के रखे थे ना, इसमें से सूजी और ब्रेड उसको डाल देंगे। उसके बाद गैस को मीडियम फ्लेम पे ही रखेंगे और इसे कंटिन्यू इस तरीके से चलाते हुए पकाना है। इसका डो जैसे फॉर्म में आने तक इसको इस तरीके से पकाते रहेंगे। डो जैसे फॉर्म में आने लगता है, जल्दी से ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको और बहुत ही जल्दी से बन जाता है। और अभी आप देख सकते हो डो जैसा बन गया। गैस को कर देंगे ऑफ और इसको निकाल लेंगे किसी प्लेट में और इसको प्लेट में निकालने के बाद इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इस तरीके से हल्का हल्का सा फैला देंगे तो जल्दी से ये ठंडा हो जाएगा। पूरी तरीके से ठंडा नहीं करना है, बस हाथ से टच कर सकते हैं उतना ही ठंडा इसको करना है।
उसके बाद ऑयल लेंगे और ऑयल को हाथों में इस तरीके से लगा लेंगे। आप देख सकते हो वीडियो में हाथों में ऑयल लगा लेना है। उसके बाद इसको अच्छे से मसलते हुए डो जैसा जैसे बना लेना, जैसे हम आटा को करते हैं, जैसे रोटी बनाते हैं, उस तरीके से इसको डो जैसे फॉर्म में अच्छे से चिकना सा डो बनाकर रेडी कर लेना है। इससे नाश्ता ना इजी हो जाएगा और बहुत ही अच्छा बनेगा। उसके बाद डो जैसा बनाकर रेडी कर लिया है। उसके बाद हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे और थोड़ा सा पेस्ट लेंगे और इसकी बॉल्स जैसी पहले बनाएँगे, बॉल्स बना लेंगे। उसके बाद इसको टिक्की जैसी शेप में देना है, हल्का सा दबाते हुए इस तरीके से आप देख सकते हो। और अगर क्रैक्स हो जाते हैं ना तो उसको हाथ से सही कर सकते हो। उसके बाद प्लेट में रख देंगे और जो बचे हुए हैं उन्हें भी सेम इसी तरीके से नाश्ते को बनाकर रेडी कर लेना है। इधर हमने सारा नाश्ता बनाकर रेडी कर लिया है, आप देख सकते हो। इससे क्या होगा, पहले से बना के रख लोगे थोड़ा सा इजी हो जाता है बनाना नाश्ता। आगे की तैयारी करते हैं, इनको फ्राई कर लेते हैं। उसके बाद हमने पैन ले लिया है, इसमें दो चम्मच भरकर ऑयल डालना है, ऑयल को गर्म कर लेना है। उसके बाद एक एक करके इसमें रख देना है। जितना स्पेस होगा पैन में या फिर कढ़ाई में आप सेक रहे हो उतना एक साथ आप सेक सकते हो। बहुत ही कम तेल में ये बनकर नाश्ता रेडी हो जाता है। गैस को मीडियम फ्लेम पे करके इसको अच्छे से सेक लेना है। उसके बाद इनको पलट देना है। आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। बहुत ही क्रिस्पी सा चटपटा सा नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। और सेम दूसरी तरफ भी हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। दोनों तरफ पलट के अच्छे से सेक लेना है। इधर हमारा बहुत ही चटपटा सा नाश्ता बनकर रेडी हो गया है। पाँच मिनट में ही नाश्ता बन जाता है, ज़्यादा टाइम ही नहीं लगता ना, बहुत ही बहुत ही कम इंग्रेडिएंट लगते हैं इसको बनाने में। और बच्चों को बड़ों को ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करिए। उसके बाद नाश्ता सिक कर रेडी हो चुका है, इसको निकाल लेंगे प्लेट में और जो बचा हुआ है उसे भी सेम इसी तरीके से सेक के रेडी कर लेंगे। अगर आपको हमारी recipe पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank for watching. मिलते हैं आपको अगली वीडियो।